नमस्कार दोस्तों मैं हो रोही दिख्षित और सेलेक्शन मेंटर पे एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ तो जैसा कि आप सबको पता है कि IBPS, RRB की वेकैंसी के बाद हमारे ये नया बैच स्टार्ट हुआ है जैसा कि आप अभी तक पढ़ रहे थे कि मैंने पहली क्लास में आपको बताया था कि सिलेबस क्या-क्या है हमारा और किस तरह से कौन से टॉपिक का वेटेज होता है और फिर मैंने पहली जो क्लास थी उसमें मैंने आपको even और odd numbers का multiplication के बारे में बताया कि even numbers और odd numbers का multiplication कैसे और क्या निकालते हैं इसके बाद मैंने आपको स्क्वेर निकालना बताया था, तो आज फिर हमने डूसरी क्लास पढ़ी और वैंने आपको बताया था अंकों की समझ यानी एक से नो तक जीरो से नो तक हमारे अंक होते हैं और उनके बाद दो, तीन, उंकों को मिला कर संख्या फिर मैंने question कर आय थे जिसमें था कि दोसो पन्य वाली पुस्तक के अंकों की संख्या लिखने के लिए कितने अंकों की जरूरत हो जो इस तरह से question था और भाग पर अधारित प्रश्न थे बच्चों उसी तरह से उसी class को कल वाली हम थोड़ा आगे लेकर बढ़ें तो कल वाली कल ता question last वाला उसमें मैंने आपको कहा था कि सफलता पूरवक और इसके पहले था लगाता यानी लगाता सफलता पूरवक इसका मतलब कहाई है हमने आपसे कहा था इसका मतलब ये है कि अगर हम कई बार कोई काम कर रहे हैं तो हम क्या करते हैं कि, हम क्या करते हैं कि, पहले वाली step का जो उत्तर आता है, वो लेकर आते हैं, second step में उसका जो उत्तर आता है, वो third step में लेकर आते हैं, और जो third वाली का आता है, वो fourth step में लेकर आते हैं, इसी तरह से process चलता रहता है, कहने का मतलब लगातार सफलता पूर तोड़ स्टिप में होना तो पहली स्ट्प क्या है पहली पहली स्ट्प ये है कि सिक्स्टीं को हम چार से भाग gosh चार यह क्या है यह完全ize । हम इस result को लेकर आगे बढ़ रहे हैं तो second step में इस 4 में 2 जोड देंगे बच्चा तो 6 आएगा देखा अच्छा एक चीज और कल मैं देख रहा था कि जब प्रिवियार चल रहा था तो कुछ बच्चों ने क्या किया कि प्रशन को ध्यान से नहीं पढ़ा प्रशन का उत्तर दिया उन्होंने अच्छी बात है आपने कोशिश की गलत दिया लेकिन प्रशन की जो भाशा हम समझा रहे थे उसको बच्चों ने ठीक से नहीं देखा ठीक से नहीं समझा कि मैं क्या समझाना चाहरा हूं तो प्लीज आप बहुत बारीकी से एक एक शब्द सुनिये क्योंकि हमारे लिए ट्रिक इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए बेस इंपॉर्टेंट है तो आप बेस को ध्यान में रखें तो ऐसे कितने भी क्वेस्चन आप छुटकी हो मैं स्वाल ठीक है तो अब आपको क्या करना है जिन्होंने कल वाली क्लास नहीं देखी वो देखें तो आगे का सब हमें पता चल जाएगा फिलाल हमें सफलता पूर्वग का मतलब यहाँ पर समझ आ जाया कल भी हमने बताया था और आज भी तो क्वेस्चन क्या है आज का आज का आज का क्वेस्चन यह है कि अनंबर और दिवाइड़ भाइड़ पाइड़ पाइड़ सेवन सक्सेसिवल यानि किसी संख्या को जब लगातार पांच और साथ से वाजित किया जाता है तो कहरा लीज़ दा रिमेंडर टू एंड पोर रिस्पेक्टिवली तो शेष फलकरम शाह दो और चार आते हैं यदि उसी संख दिया गया था इसमें दो को हमने क्या आपसे बताया कि कहीं भी सक्सेसिवली की बात आ जाये कहीं भी लगातार की बात आ जाये तो आप ये समझिए की दो बार भाग दिया जा चुका है हम फिर बता रहे हैं कि संख्या एक नहीं है जो आया होगा जो उत्तर आया होगा उसका उत्तर लेकर सिंट स्टिप में आगे बढ़े यानि पहले पांच से भाग दिया गया और फिर साथ से तो कह रहा है शेश फल दो आ रहे थे और चार आ रहे थे हमने क्या कहा संथ्या कल भी बतायी थी विस्तार पूर्वक जो लोग आज नयजवाइन हुए हैं वो कल वाली क्लास देख लें भाई विस्तार पूर्वक बताया था हमने कि इन प्रशनों को नीचे से उपर करते हैं नीचे जब भाग फल ना दिया हो तो भाग हमेशा क्या सबसे लीस्ट नंबर लेते कितनी बार जाता एक बार तो सेवन इस यानि यहां पर रहा होगा घ्यारा यह जियारा कहां से लाए होंगे यहां से ग्यारा पचे पचपन और वो संख्या हमारे सामने हाजी रहे सकता है ठिक यानी वो संक्या है 57 अब जो प्रस्ण कह रहा है यदि उसी संक्या को 35 से भाग दे दिया जाए भहिया दे दो 35 से 35 वञ जा 35 तो हमारा उत्तर क्या आ गया 22 और यही हमारा उत्तर है ठिक फिर बता रहे हैं बहुत बारीकी से समझेगा अच्छा कल हमने इसकी रिक भी भताई थि हें गले के के जिसको हम बोलते हैं भाजक और हमने कह था आपसे शेशफल लिख लिख लीजी जिसको बोलते हैं रिमेंडर पांठ पर चौनि क्या बताया था हमने आप से कहा था कि सीधा सीधा जोड देते हैं जोड़िये साथ और 4-11 और तिर्चागूना ग्यारा पचे पच्पन, पच्पन में दो जोड़ों दीजिए, कितना हो गया, 57, लेओ आंसरा, ठीक, अच्छा, आगे 57, और आगे 57 के बाद की कारवाई, यहां से करनी है, ठीक है, तो ये बच्चा बेसिक था, ये बेसिक था, ये ट्रिक थी, जो ऐसे सभी प्रशनों में लगेगी, लेकि सब में नहीं, इसलिए ट्रिक को कमे याद रखिए, ठीक है, तो देखो ट्रिक कब लगेगी, जब, जब, लगातार, बहुत ध्यान समझे है, दो बार भाग दे लिया जाए, सिर्फ दो बार, भाग, दिया, जाए, और, तीसरी बार देने को बुल, ठीक है, देने को बुल, क्या होगी ट्रिक, एक्स B प्लस वट, इसमें देख लिक लिए, लगातार, भाग दिया है दो बार, और तीसरी बार, भाग देने के लिए हमसे कह रहा है, है तो हमें क्या करना है एक्स का मतलब होता है फर्स्ट नंबर यानि पहली संख्या पहली संख्या क्या है बच्छा पांट लिदिया जब दो संख्याओं के बीच में कोई पहली निशान नहीं होता तो गुड़ा होता है बी मतलब दूसरा शेश तो दूसरा शेश क्या है चार ए मतलब पहला शेश प्लस ए यानि कितना दो देखो पांच चुको बीस और दो बाईस अतरा गया तो यह उसी में लगेगी जहां पर दो बार भाग दे दिया जब एक बा चंबे से पहुंते हैं भी भाग भी थीक है बहुत बढ़ी है बताईए देखिए सबसे पहले आपको इतना तो ग्यान होगा कि बड़ी से बड़ी संख्यान नौ को नौ के अंकों में यह एक अंक की दो अंक की तीन अंक की चार पांच छे साथ आठ नो दस ऐसे करते और छो यहां पर हमसे बात कर रहा है कि पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या होगी 9999 और यहां भी हम लिख लें 9999 अब आप कहोगे सर्थ 2 जगा क्यों लिखा अभी बटाते हैं बच्चा देखो किस से भी भाजित करना एक्यान में से कर जाते हैं देखो नाइटी वन बन जा नाइटी वन चला कि इतना बच्चा आठ कितना बच्चा नौ बच्चा अभी अगला नो अतारने से पहले जीरो तारेंगे तो नो अब जाएगा नौ बार इस देखते हैं जला हूं कि जाएगा यह नाइन बन जा नाइन नाइन जा एक्स्ट्रा अपनी यूपी की भाषा में बोलें तो जादा और शुद्ध हिंदी में बोलें तो अधिक और एक चीज ध्यान रखना अधिक चाहें आपकी नीजी जिन्दगी में कोई चीज अधिक हो या प्रश्ण में अगर वो अधिक है इसका मतलब आप सफल नहीं हो पा रहा है तो जो चीज जरूरस से जादा है यही अधिक है उसको आप निकाल दी तो बस क्या जादा था एक्यासी तभी तो यह कट नहीं रहा था आप उठा यह क्यासी को और यहां से माइनस कर दीजिए तो बचेगा एट वन नाइन नाइन ठीक है पता चल गया आपको ठीक है जो ना समझ में आप कमेंट कर लिए ठीक है अगला क्वेश्चिन छे अंकों की छोटी से चोटी संख्या जो 111 से पूर्टिया विभाजित हो देखो चोटी से चोटी संख्या 123456 123456онч4 और MP3 कंभा देखो क्यों लिखना विछ टार किस से भाग देना 119 जा विटा क्या बचेया 100 अच्छा एक बात बता हूं यह जो संख्या है ये छोटी है पांच अंकों की छे अंकों की सबसे छोटी है ठीक है बच्चा अगर इसमें से हमने एक भी माइनस कर दिया तो पता है एक दो तीन चार पांच ये पांच अंकों में आ जाए कितने अंकों में पांच अंकों इसका मतलब हमें कुछ भी माइनस तो तो अपने दिमाग से ये ख्याल निकाल दो कि हमें कुछ माइनस virgin अब प्लस क्या करना है ये संगें सोचो जड़ा सोचो एक दो टीन चार पांच छे इसको अगर हम 111 से भाग दे रहे हैं तो अगर ये 9 बार जा रहा है तो बच्चा अभी तो 100 बच रहा लेकिन अगर 111 होता तो क्या एक बार और न चला जाता और चला जाता तो यहाँ पर क्या होता कि पूरा पूरा कड़ जाता है कड़ जाता है लेकिन 111 तो नहीं है क्या लिखा है 100 कितना कम लिखा है 11 कम लिखा है तो जो कम लिखा है उसको उठाके जोड़े एक दो तीन चार पांच और चला यह प्रस्मिका उत्तर आपके साथ अब आप कहोंगे सर माइनस क्यों ने बताया ना हमने माइनस इसलिए ना कर है अगर है वेवे एक भी माइनस कर दोगे तो पांच में चली जाएगी तो आप माइनस मत करिए प्लस करिए क्या जो कमी है समझे अब आप लगाईएगा देखिएगा अब हम आपको बताने जा रहे हैं क्यूब रूट के निकालना मतलब क्या कि क्यूब रूट कैसे निका देखो क्यूब रूट निकालने के लिए क्यूब रूट को हम बोलते हैं हिंदी में घन मूल क्या बोलते हैं घन क्यूब रूट अब हमें क्या करना है घन मूल निकालेंगे बच्चा देखो बिटब किसी भी चीज के लिए आप कोई भी चीज करो तो basic आना बहुत ज़रूरी जैसे हम कोई बच्चे से कहें 2 साल का बच्चा की cycle चलाओ तो उसके मारार क्या बोलेंगे मेरा बच्चा भी ठीक से खड़ा नहीं हो सकता है और वो cycle चलाएगा ठीक वही चीज है आपको cycle गाड़ी चलाने के लिए पैरों पर खड़ा होना जरूरी है जो हमारा base है बच्चा यही कामिया आपको cube root, square root यह सब निकालने के लिए आपको कम से कम एक से लेकर एक से लेकर 11 तक cube आने चलिए बस फिर कैसे निकलेगा वो देखो देखो जब एक का cube होता है दो का cube होता है आठ तीम का cube होता है 27 चार का cube होता है 64 पांच का cube होता है 125 छे का cube होता है 216 साथ का cube होता है तीन सो तेन इन पास है आठ का क्यूब होता है पांच सो बारा बेटा नौ का क्यूब होता है एक हजार ग्यारा का क्यूब होता है इतना होता है ग्यारा का क्यों तेरा सो ठीक है 12 का 178 23 का 27 ऐसे हो यह अब आप देखे करना के ठीक है पहले हम क्यूब रूट लिखते हैं फिर आप बताईएगे और सीखिएगा सिर्फ सीखिएगा हम लिख रहे हैं 1064 यहां भी हम लिखते जा रहे हैं और ऐसे कॉलम बनाते हैं ठीक है 14887 ठीक है 1488 और इन सब में क्यूब रूट ही निकालना है ठीक है पिर देखते हैं 941 192 पिर देखते हैं 6859 पिर देखते हैं 1061208 हमें क्या निकालना है पिर देखते हैं 1092727 अब देखो कैसे निकले पहले आप इसका तरीका समझना तरीका क्या समझना है यह समझना है कि बेटा संख्या चाहे 5 अंकों की हो चाहे 6 अंकों की हो चाहे 7 अंकों की हो या 8 अंकों आपको कैसे निकालना है अब यह क्या है संख्या 3 अंकों चाहर अंकों की हो पांच अंकों की हो तीन अंकों का जोड़ा बनाके बनाते हैं और शेश अंकों को अलग करते हैं बस इतना करना है अलग करते हैं ठीक है करना क्या है समझो हमने क्या का दाहिनी तरफ से तीन अंक का जोड़ा बना है सीखो तीन अंक सिर्फ तीन अंकों का जोड़ा ठीक है सिर्फ तीन अंकों का जोड़ा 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 अब देखो ज़रा तीन Baptist का अब करना क्या है जो बच रहा है आगज उसको separate करा लो देखो वन फो रिट स्फोरीट बचा क्या था इंल सेपरेट कर लिए क्या बचा वन जीरो नाइन टू उसको बिलकुल अलग कर लिजे आप 1061 इनको बिल्कुल अलग कर लिजे और 6 बिल्कुल अलग और यहां पर बचा था 10 बिल्कुल अलग कर लिजे मतलब आपको कोई मतलब नहीं है आप देखो करना क्या फिर से समझ आपको केवल 3 अंको का जोड़ा बनाना है क्या केवल 3 हम फिर से लिख रहे हैं के केवल MacAll his कि झेख दियान रखिए ängtाइख़ तीन को फारो जादा नहीं सिर्फ तीन और जो बच रहा है तो नहीं बच रहा है तो आपको सेपरेट कर रहा है फीक है इतना हो गया अब देखो मेरी बास अब देखो करना क्या है सबसे पहले इसका निकाल गए है ठीक है करना क्या बच्चा जो जोडा बनाया है उसका आखरी अंक देखते हैं क्या देखते हैं किए लास्ट डिजित कि आखरी अंक देखते हैं एक से लेकर दस तक किसके क्यूब के लास्ट में आया हैó तो आप कहो कि सर दो जो है आट के Laz och मैं वो लिख लो यानि है आट लेख दिया घृतम का किसका पेर बच्चा क्या आप जो 6 बचता है वो देखें कितना बच्चा है 941 बच्चा जो 6 बचेगा उसको तुम्हें देखना है एक से लेकर 10 तक किसके क्यूब के बीच में आया तो तुम कहों कि सर 9 का 739 और 10 का 1000 के बीच में आ रहा तो बेटा जिनके बीच में हमेशा छोटा वाला प्रफ़ कॉन सा लेते हैं छोटा वालगा आगया 98 का की वाला देखो फिर देखो इधर वाला ये वाला देखो ये वाला ये वाला तिक है आठ सु सकतर का पेर बनाया लास्ट इड़िट सेवन देखो जरा किस में आ रही तुम कहोगे सर लास्ट इड़िट सेवन जो है ये आ रही है तीन में तो हम कहाएंगे बेटा तीन लिख दो तुमने तीन लिख देना थिक अच्छा उसके बाद हम कहाएंगे कितना बचा तो तुम कहोगे सर 148 हम कहाएंगे बिटा देखो एक से 10 तब किसके किसके क्यूब के बीच में आ रहा तो तुम कहोगे सर 145 और 6 हम कहाएंगे बिटा छोटा वाला ले लो 35 आ गया क्यूब पता चल गया 35 का गुणा किया गया है तीन बारा अपस में तब निकला है अब देखो आठ ये वाला इखो आठ किसके लास्ट में आ रहा आठ दो के लिख लिए बचा क्या बिटा हमारे एक पास separate में दस दस किसके बीच में आ रहा दो और तीन कौन से लेंगे दो हो गया खाता पिर देखो अब देखो ये देखो यह वाला है 9 किसके लास्ट में आ रहा 9 लिख दिया और बचा क्या 6 जए किसके बीछ में जबर किसके किसके पीच में और दो क्षिए कौन से लेंगी एक छोटा वाला 19 का भी है दूँम लोग बीगे कि सर कैसे आपने निकाल दी अच्छे कर लो तुम लोग भी क्योंकि 19 का कितना होता है 685 थीक है अच्छा उसके बाद अब ये वाला देखो आठ का आठ किसके लास्ट में आ रहा देखो जरा आठ दो के बहुत बढ़ी हाद दो लिखते हूं कतम पेर काम बचा के 1061 बिटा 1061 दो किसका है 102 यानी 102 को 3 बर भुणा कि और करके देखना अब चेक कर लें ना 200 जब लेक्ते 10 आप समयोग देखो जैसी आपका घर ये आपका घर ये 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 आपका घर और यहीट ढू जली इसलिए मम्मी कहाँ कि बेटा सामान लेए और सब दुकानों में सामान मिलता है तो आपकर पहले पहले वाली दुकान में जाओं दूर वाली यद्म जाओंगे नहीं 658503 658503 658503 ठीक देखें पेर बनाया तीन अंकों का लास्ट से क्या है तीन किसके लास्ट में आता है जरा देखो साथ का क्यूब 344 यानि साथ है बचा क्या है 658 बिटा देखो जरा 68एند किसके किसके बीच में आ रहा है आठ और 9 8 daddy और देखो जरा और देखो जरा एम बताते है Garden 4976 देखतेया किसका क्यूब में लांस्ट की त्री जिट्स क्या है 6 इसके लास्ट में अथा है च्छै कि लिख दिया है इसी तरह से आपके group निकला है आप एक पर recorded देख लीजेगा आपको पूरतिया समझ आ जाएगा ना समझ में आए आप comment box में comment कर दीजेगा ठीक और tension न लीजेगा अभी थोड़ा समय की समस्या है जैसे ही समय की समस्या समापत होगी आपके लिए एक गंटे का lecture आएगा बस जादा नहीं आपको इंफिजार करना पड़ेगा मुश्किल से 8 यह 10 दिन का बिल्कुल आपके पास एक गंटे का lecture और live भी आपको मिलेंगे सारे टीचर और reasoning का भी lectures हो रहे हैं तो आप जो उसका भी enjoy करिए link को इतना share कर दो सबको पता चल जाए एक एक बच्चे को पता चल जाए बाई देखो इतना हाई वाले question करते हैं और basic भूल जाए लेकिन basic आजकल बहुत जरूरी है हर जगा trip काम नहीं करते हैं तो हम आपको पहले basic complete कराएंगी उसके बाद percentage profit and loss SICI सब चलेगा यहीं पर बिल्कुल फ्री तो link share कर दीजे like कर दीजे subscribe कर दीजे दबाक share कर दो ताकि सब के पास पहुंच जाए और जैसे तुम लोग पढ़ें वैसे लोग भी पढ़ें और रोवित सर को देखें और जाने तो बस आज के लिए इतना ही बाकी मिलते हैं कल फिर से और तब तक के लिए thank you